हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं technical sagar यूट्यूब चैनल और आज हम बात करने वाले हैं 3D Printing के बारे में। मैं आज आपको बताऊंगा कि 3D Printing क्या होती है और कैसे ये काम में लाई जा रही है, क्या-क्या चीज़ें इससे बनाई जा रही हैं, इसके बारे में आज मैं थोड़ा आपको आइडिया दूंगा। एक देखिए, 3D Printing को जानने से पहले हम जरा ये जानेंगे कि 3D क्या होता है। 3D की फुल फॉर्म होती है 3 डायमेंशनल या 3 डायमेंशनल, ट्राई डायमेंशनल आप कह सकते हो। आपको पता है 2D इमेजेस होती हैं, बोलते हैं 2D फॉर्मेट है ये, मतलब 2 डायमेंशनल, दो तरफ से उसमें आप देख सकते हैं, दो डायमेंशन है उसमें। लेकिन 3 डायमेंशनल में 3 डायमेंशन होते हैं, 3 एक्सेस होते हैं। अगर आपने कार्टेशियन प्लेन पढ़ा, पढ़ा होगा और तो आपको बहुत आसानी से आपको समझ में आ जाएगा कि क्या होता है। अगर आपने नहीं पढ़ा तो, अ, कोई बात नहीं, आप इंटरनेट पर सर्च कर सकते हैं कार्टेशियन प्लेन के बारे में, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस के बारे में आप और ज़्यादा इंफॉर्मेशन गेन कर सकते हैं। मैथमेटिक्स का ये है, अ, टॉपिक है, आप इसके बारे में और सीख सकते हैं। तो बेसिकली आप उसमें डेप्थ देख पाते हैं, ठीक है, आप किसी भी ऑब्जेक्ट की गहराई देख पाते हैं, डेप्थ देख पाते हैं 3D में, रियलिटी जैसा लगता है। बोलते हैं ना कि, अ, 3D में पिक्चर है या 3D मॉडल है, तो 3D मॉडल अलग होते हैं, 2D सामने होते हैं। 3D मॉडल में उनकी गहराई, डेप्थ भी नजर आती है, उसी को 3D मॉडल कहा जाता है। अब जब 3D Printing हो रही है, मतलब दिखने वाली वस्तु को ऐसे ही प्रिंट किया जा सकता है। अब नॉर्मल प्रिंटिंग में क्या होता है, आपके जो प्रिंटर होते हैं, आप कोई आप फोटोकॉपी कराने जाते हो या कोई चीज़ प्रिंट कराने जाते हो, हालांकि ये सब चीज़ें बहुत कॉमन बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है। प्रिंटिंग तो कोई भी कराता है, मोस्टली सब करवाते हैं, फोटोकॉपी तो आपने करवाया ही होगा। तो आप जाते हैं, पेपर लेके जाते हैं, बोलते हैं भैया इसकी दो कॉपी कर दो, तो ऐसे ही पेपर पर कॉपी निकल जाती है, राइट। ऐसे ही सोच के चलिए कि अगर 3D Printing हो तो क्या होगा। मतलब अगर मेरा हाथ है, ऐसे है, अब मेरे हाथ की अगर 3D Printing करें तो ऐसा ही दिखने वाला हाथ एक प्रिंट हो जाएगा जिसे आप छू सकते हो, उठा सकते हो। मतलब एक वस्तु की, एक चीज की एग्जैक्ट कॉपी आप बना सकते हो 3D Printing से। जरा सोचिए कितनी अच्छी चीज है। अब ये कोई सपना नहीं है, ये रियलिटी है। आजकल 3D Printing हो रही है। अब इसमें जो फाइल फॉर्मेट यूजर है, जो चीज हो रही है मैं आपको बताता हूं। देखिए 3D मॉडलिंग होती है, ब्लेंडर एक सॉफ्टवेयर आता है जिसमें आप 3D मॉडलिंग कर सकते हो, मॉडल्स बना सकते हो। आपने वीडियो गेम देखे होंगे, अब उसमें 2D वीडियो गेम तो आज रही नहीं, आजकल तो 3D वीडियो गेम्स आ गए हैं। बड़े-बड़े कॉल ऑफ ड्यूटी सीरीज ले लो और GTA ले लो, उसमें तो असली जैसे इंसान चलते हुए नजर आते हैं, मतलब 3D में नजर आते हैं। तो अब वो कैसे होता है, वो मॉडल्स बनाए जाते हैं, जब गेम की डिजाइनिंग होती है वो मॉडल्स डिजाइन किए जाते हैं। ऐसे ही आजकल जो घर बनाए जाते हैं, आपने सुना होगा वास्तु विहार में फ्लैट निकल रहे हैं और बड़े-बड़े अपार्टमेंट बन रहे हैं, तो उन बिल्डिंगों को बनाने से पहले उनकी 3D इमेजेस बनाई जाती हैं, 3D मॉडल्स बनाए जाते हैं, तब आर्किटेक्ट को दिखाया जाता है या आर्किटेक्ट बनवाता है। उस हिसाब से कोई भी सिटी, कोई भी अपार्टमेंट, कोई भी बिल्डिंग फिर प्लान की जाती है, ठीक है, ये बात आप जानते हैं। अब ऐसे ही मॉडल प्रिंटर बना रहा है, ठीक है। अब ये छोटे लेवल पे बनाना शुरू किया इसने। पहले पहले क्या होता था, जैसे एक बॉल है शुरुआती दौर में, अब एक बॉल की अगर उन्होंने स्कैन कर लिया एक बॉल को और उसका जो मॉडल है वो ब्लेंडर में बना लिया, सॉफ्टवेयर होता है एक जो थ्री डी मॉडल्स बनाता है। उसके बाद वो जो फाइल होगी, ए एम एफ फाइल होगी या जो भी ब्लेंडर की थ्री डी फाइल होगी, उसको थ्री डी प्रिंटर में डाला जाएगा और थ्री डी प्रिंटर किसी भी एक चीज से, जैसे अभी नॉर्मली तो प्लास्टिक यूज होता है, ठीक है, इंडस्ट्रीज में, तो प्लास्टिक की एक बॉल वैसे ही हुबहू उतर जाएगी, लेयर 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 बन के एक ऐसी ही बॉल तैयार हो जाएगी थ्री डी प्रिंट करके। अब थ्री डी पेन भी आने लगे हैं, मतलब पेन से ही आप हवा में ड्रॉ कर सकते हैं और थ्री डी चीजें बना सकते हैं। अब ये प्लास्टिक की चीजों तक ही सीमित नहीं रहा है, आप कह सकते हैं जो इंसानी ऑर्गन है, हमारे ह्यूमन बॉडी के जो पार्ट्स होते हैं वो तक बनाए जा रहे हैं। जो सर्जन्स होते हैं, आप एक्सपेरिमेंट्स इसके ऊपर चल रहे हैं, रिसर्च चल रही है, आप कृत्रिम रूप से कान बनाए जा रहे हैं, दांत बनाए जा रहे हैं, हड्डियों के पार्ट बनाए जा रहे हैं, कईयों की हड्डी टूट जाती है, कहीं डिस्क निकल गई, कुछ हो गया, कान कट गया, कुछ हो गया, तो उसके पार्ट भी बनाए जा रहे हैं। अब हालांकि प्लास्टिक तक नहीं है, किसी भी मटेरियल से थ्री डी प्रिंटिंग लगभग की जा सकती है। आजकल ऐसे साइंस आगे बढ़ रही है, तो ऐसे थ्री डी प्रिंटिंग हो सकती है। मैंने आपको बता दिया जो मुझे पता था थ्री डी प्रिंटिंग के बारे में, थ्री डी मॉडलिंग के बारे में। अब इसका जो फॉर्मेट होता है वो होता है ए एम एफ, आप कह सकते हैं ए एम, आप कह सकते हैं एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग फाइल फॉर्मेट, ठीक है। तो इसकी जो एक्सटेंशन होती है वो डॉट ए एम एफ होती है, एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग फाइल फॉर्मेट। इसको शॉर्ट फॉर्म में डॉट ए एम एफ भी कहते हैं। ए एम एफ फाइल अगर आपको कहीं मिले अभी कंप्यूटर पर तो समझ जाना कि वो थ्री डी प्रिंटिंग से रिलेटेड है और थ्री डी प्रिंटिंग होती है। आपको मैं कुछ और भी लिंक्स यहाँ डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, कुछ वीडियोस आपको और भी आप देख सकते हैं थ्री डी प्रिंटिंग के बारे में और डिटेल में जान सकते हैं कि कैसे थ्री डी प्रिंटिंग हो रही, थ्री डी प्रिंटिंग हो रही है। अब एक चीज और हो रही है, अब इंसान खुद को स्कैन करा रहा है। मतलब पहले मोम के पुतले बनते थे जो कारीगर होते थे, पहले पत्थर की मूर्तियां बनाया करते थे तो खुद से उसको ठोक ठोक के बनाया करते थे, या मोम के पुतले जो आर्टिस्ट होते थे वो देख के बनाया करते थे, किसी फोटो को देख के बनाया कर सकते। अब अब खुद इंसानी शरीर को भी स्कैन किया जा सकता है। किसी रख, अब कोई चीज इतनी छोटी चीज अगर बन सकती है थ्री डी प्रिंटिंग से तो इंसान भी बन सकता है ना, बड़े स्केल पे भी बन सकता है। तो इंसान अपने आप को, कई लोगों ने अपने आप को स्कैन करा लिया है और रख लिया है कि जवानी में वो कैसे दिखते थे, वो कैसे कद काठी थी उनकी, बाद में उस फाइल को थ्री डी प्रिंटिंग में डालेंगे और ऐसा ही दिखने वाला इंसान बन जाएगा। हालांकि वो जीवित नहीं होगा, एक मॉडल ही होगा, बन जाएगा। अब जापान में तो इसकी भी हद क्रॉस कर दी, एक बड़ा सा घर ही बना दिया थ्री डी प्रिंटिंग से। कितने दिन उसको, चार या पांच दिन लगे उसको, और पूरा का पूरा घर ही थ्री डी प्रिंट कर दिया, एक घर की दूसरी नकल बना दी। तो इसमें कुछ भी हो सकता है आगे। अब अब रिसर्चेस चल रही हैं, हो सकता है घर ऐसे ही बनना शुरू हो जाएं या चीज़ों की नकल होनी शुरू हो जाए, बहुत कुछ होने वाला है इसके लेकर, इससे रिलेटेड। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, मैंने सोचा आपको थोड़ा इसके बारे में बता दूं। अगर ब्लेंडर के बारे में आपने पूछ, अगर जानना चाहते हैं, क्योंकि मेरे पास अभी बहुत कमेंट आने वाले हैं, सर ब्लेंडर के बारे में ट्यूटोरियल्स बनाइए, तो मैं थ्री डी मॉडलिंग के ऊपर मेरे को थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है। हालांकि मैं प्रोफेशनल मॉडलिंग नहीं करता हूँ, लेकिन थ्री डी मॉडलिंग की थोड़ी बहुत जानकारी मुझे है, जो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा। आपको बताऊंगा थ्री डी मॉडल्स कैसे बनाए जाते हैं, जो गेम्स डिज़ाइन होते हैं उसके मॉडल्स कैसे, कैरेक्टर कैसे तैयार किए जाते हैं, इसके बारे में मैं बहुत जल्दी ही आ, कुछ दिनों में, जैसे ही मेरे पास जब फुर्सत होगी और मैं अच्छे से और रिसर्च कर पाऊंगा, उसके ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा, आपको दिखाऊंगा थ्री डी मॉडल्स कैसे बनाए जाते हैं। तो अब तक के लिए बस इतना ही काफ़ी है। मैंने आपको बता दिया 3d Printing क्या होती है, थ्री डी कैसे प्रिंट होता है, amf क्या होता है, ब्लेंडर क्या होता है, 3d modeling क्या होती है, क्या-क्या बनाया जा रहा है। अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट पे पूछ सक-, पूछ सकते हैं, मुझसे मैं जवाब दे दूंगा या कोई और हमारा फैमिली मेंबर जवाब दे देगा। हम, हम सब फैमिली ही तो है ना। अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.
तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ ये घंटी के आइकॉन को भी क्लिक कर दीजिए। इससे क्या होगा कि जैसे ही मैं कोई वीडियो डालूंगा नई, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Okay, thank you.